direct selling में हमें ये तो मालूम है कि पैसे कैसे कमाने हैं, लेकिन उस पैसे को मैनेज कैसे किया जाता है इसकी एजुकेशन अक्सर हमें नहीं दी जाती। लेकिन इस इंटरव्यू में वो एजुकेशन मिलेगी, बशर्ते आप लास्ट तक बने रहें। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Chat with Surendra Vats के नए एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे मेहमान मुंबई महाराष्ट्र से हैं, मेरे बहुत अच्छे मित्र जिन्होंने 24 सालों से direct selling इंडस्ट्री की अलग अलग रूप में सेवा की है। आइए मिलके स्वागत करें। Stan Serrao सर हमारे मेहमान हैं। स्टेन सर, बहुत बहुत स्वागत है Chat with Surender Vats में।
Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद Chat with Surender Vats के इस एपिसोड में पार्टिसिपेट करने के लिए आपने बुलाया, ये हमारा डेफिनेटली सौभाग्य है और बहुत अच्छा लग रहा है।
आपका बहुत बिजी रहता है स्टेन सर शेड्यूल, मतलब इतनी मेहनत करते हैं आप, उसको देख के कई बार मुझे ऐसा लगता है आपका शेड्यूल देख के कि नहीं यार, मैं मुझे लगता था मैं बहुत काम कर रहा हूँ, लेकिन स्टेन सर को देख के लगता है कि कहाँ से आती है इतनी एनर्जी, क्या बचा हुआ ऐसा जो ये कि यार अभी तो कुछ हुआ ही नहीं है।
आ, नहीं, direct selling में जो 24 साल लोगों के साथ रह के एक इस इंडस्ट्री के साथ एक लगाव हो चुका है और एक पैशन है, और ट्रैवल मुझे बहुत अच्छा लगता है, लोगों के बीच में रहना और लोगों के साथ उनको, उनकी ज़िंदगी को समझना, उनके चैलेंजेस क्या है समझना, और मेरी तरफ से अगर कुछ कंट्रीब्यूशन हो सकता है तो वो अगर करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो इसके लिए मैं प्रेफर करता हूँ कि जब भी, भी मौका मिले लोगों के बीच में रहने का, तो मैं इवेंट्स हो, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हो, तो मैं ट्रैवल करता रहता हूँ। और ऐसा नहीं है कि मतलब आप भी इस इंडस्ट्री के एक भीष्म पितामह तो, तो आपको बोलते ही हैं, लेकिन आपसे भी हम लोग प्रेरणा लेते हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इंडस्ट्री के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं। तो सभी लोगों की प्रेरणा से जो कुछ हमारे से हो सकता है डेफिनेटली हम लोग करते हैं।
That's great sir, thank you so much Stan sir. आपकी लाइफ जर्नी से शुरुआत करते हैं स्टेन सर।
बिल्कुल। सो uh, मैं uh, मेरी पैदाइश मुंबई में हुआ, तो मुंबई महाराष्ट्र में मैं मेरा जन्म हुआ, लेकिन हम लोग बेसिकली मैंगलोर सिटी कर्नाटक के हैं। तो मेरी पढ़ाई वहाँ पर हुई और मेरी पढ़ाई कन्नड़ मीडियम में हुई।
ओके।
तो वो पढ़ाई करने के बाद में मैं फिर करीबन पाँच साल वहाँ पे मैंने काम किया। आ, मैंने टेंथ के बाद में, ट्वेल्थ के बाद में मैंने ग्रेजुएशन किया, बीएससी किया मैंने। तो बीएससी के बाद में, हालांकि मैंने बीएससी किया, लेकिन मेरा दिलचस्पी थोड़ा क्रिएटिव राइटिंग या जर्नलिज्म या पत्रकारिता में थोड़ा ज़्यादा थी, तो इसके लिए मैंने डिप्लोमा इन जर्नलिज्म किया और प्रिंट मीडिया में, क्योंकि सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उतना स्ट्रॉन्ग नहीं था तभी, तो प्रिंट मीडिया से मैंने मेरी you know career की शुरुआत की एज एन एम्प्लॉय और weekly magazine, monthly magazine, daily newspaper, ऐसे अलग अलग पब्लिकेशन में मैंने काम किया। और उसके बाद में मैंने I shifted to Mumbai.
Okay.
So Mumbai में शिफ्ट होने के बाद में जब भी मैं as a senior sales manager एक रेप्यूटेड पब्लिकेशन के साथ काम कर रहा था, तो अचानक बाय कोइंसिडेंस मेरी परिचय हुई direct selling इंडस्ट्री के इंडस्ट्री के साथ। तो एक सैटरडे, एक शनिवार के दिन मैंने प्रेजेंटेशन देखा एक बिजनेस कम एक बिजनेस का, और काफ़ी एक्साइटेड था, रात को पूरा सोया नहीं। और संडे जाके मैंने, तभी तो मेरे पास कंप्यूटर भी नहीं थे, लैपटॉप कंप्यूटर था नहीं, तो साइबर कैफ़े में जाके मैंने जो वेबसाइट जो दिया था उसको मैंने स्टडी किया। काफ़ी क्वेश्चंस मेरे थे, मैंने नोट डाउन किए और मैंने एक ऐसा सोचा कि अगर इस क्वेश्चंस के मुझे सही सही ईमानदारी से जवाब मिलेंगे, हो सकता है कि मैं इस इंडस्ट्री में, इस बिज़नेस को लेके कुछ करियर स्टार्ट करूं। तो संडे ही वो दिन मैंने जो मेरे अपलाइन थे, हालांकि वो ऑस्ट्रेलिया से थे, तो उनसे मैंने जाके मेरे सवाल पूछे। तो जब सवाल के जवाब मैंने मैंने हालांकि 20 सवाल लिखे हुए थे, लेकिन 8 सवाल पूछने तक वो बीसों सवाल के मुझे जवाब मिल गए थे।
ओके।
तो मैंने सीधा मंडे जाके रेजिग्नेशन लेटर लिख लिया और फुल टाइम direct selling में पहले दिन से ही।
पहले दिन से ही? वाह, कौन से साल की बात है ये?
ये 2000 की बात है।
अच्छा, okay.
2000 in the month of May या मई मई 2000।
ओके।
सो ऐसे में मेरी direct selling इंडस्ट्री में शुरुआत हुई। तो uh, क्योंकि मैं थोड़ा मीडिया फील्ड से आता हूँ, थोड़ा जर्नलिज्म का थोड़ा कीड़ा है, तो मैंने ये इंडस्ट्री के बारे में काफ़ी स्टडी की कि कहाँ से ये इंडस्ट्री स्टार्ट हुई, क्या इसका बैकग्राउंड रहा, क्या इसका पोटेंशियल है। जो एंट्री फॉर्म जब भी हुआ करते थे उसमें जो टर्म्स कंडीशंस थे, जनरली हम लोग सब पढ़ते नहीं है, तो मैंने उसको भी पूरा पढ़ना स्टार्ट किया कि क्या उसके you know terms conditions हैं। तो मुझे काफ़ी बहुत अच्छा लगा, बहुत साइंटिफिक प्रूवन ऑर्गेनाइज्ड इंडस्ट्री ऐसा मुझे लगा। और मैंने शुरुआत की। तो direct selling इंडस्ट्री में मेरा परिचय हुआ दो हज़ार नाइन्टी नाइन में मैंने हालांकि शुरुआत की थी, बट 2000 से मैंने एक्टिवली काम स्टार्ट कर दिया।
राइट। सो उस समय direct selling के बहुत बड़े एग्जाम्पल भी नहीं थे सर।
उस समय ऐसी कौन सी चीज़ थी कि आपने इतना बड़ा डिसीजन लिया कि आप नौकरी को छोड़ के फुल टाइम direct selling में आएंगे?
मैंने अ, अ, जो 2000 में फुल टाइम करने के पहले एक मशहूर कंपनी है जो इंडिया में काम कर रही थी, उसके मीटिंग में मैं गया हुआ था।
अच्छा।
जो मीटिंग में जैसे मैंने एंट्री किया वहाँ पर, तो मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि पूरे सूट टाई के साथ लोग थे और काफ़ी प्रोफेशनल लोग थे मुंबई सिटी में, और मैं आ, मतलब ट्वेंटीज़ में था मेरे। तो मुझे एक तो समझ में आ गया कि इस लोगों इन लोगों के साथ अगर मैं मिलजुल कर रहूं और उनसे डेफिनेटली मुझे कुछ सीखने के लिए मिलेगा, मेरी पर्सनालिटी ग्रोथ होगी या मुझे अच्छा लगेगा, मुझे नुकसान कुछ भी नहीं है, ये मुझे क्लियर था।
हम्म।
तो मैं वो मीटिंग में लगातार जाने लगा और वो कंपनी में मैंने एंट्री भी ली, मैंने मेंबरशिप फॉर्म भरा, जो भी शुरुआत करना मतलब जो तरीका है। लेकिन मैं पढ़ता रहा, ऑब्जर्व करता रहा और उसके बाद में दूसरी और एक कंपनी थी, वो कंपनी में भी एक मीटिंग में मैं गया बिना ये जान के कि ये भी एक direct selling कंपनी हो सकती है।
ओके।
तो मैं जब गया तो मुझे ऐसा लगा कि इस कंपनी में और जो पुरानी जो कंपनी के साथ जो मीटिंग मैंने किया था, तो वो दोनों कंपनी को जब मैं कंपेयर किया तो काफ़ी सिमिलर बातें मुझे लगी, जो उनका प्रेजेंटेशन करने का तरीका है, जो जो बातें मतलब ट्रेनिंग दिया जा रहा था। तो मुझे ऐसा लगा कि ये कोई एक कंपनी नहीं है, ऐसी बहुत सारी और कंपनियां हैं।
ओके।
तो तब जाके मुझे ऐसा एहसास हो गया कि ये शायद एक कंपनी की बात नहीं है, तो ऐसी बहुत सिमिलर कंपनी है। तो direct selling एक इंडस्ट्री है और इसमें बहुत और कंपनियां काम कर रही हैं। तो धीरे धीरे मुझे ऐसा लगा। तो पहले छः महीना सात महीना मैंने लगातार जो भी मीटिंग्स हुआ करती थी वो मैंने अटेंड किया। और उसके बाद में जैसे मैंने कहा कि जब एक दूसरी कंपनी आई थी, वो कंपनी में मैंने सोचा कि ये कंपनी में मैं मेरा करियर बना सकता हूँ, तो जाके मैंने रिज़ाइन, पहले नॉलेज थी।
ओके। राइट। तो पहले नॉलेज था आपको, उस नॉलेज की वजह से कॉन्फिडेंस आया कि yes you can do that.
बिल्कुल बिल्कुल
Stan sir, आपने बहुत सारी अलग-अलग भूमिकाओं में, अलग-अलग रोल में direct selling में काम किया है। पहले एज ए डायरेक्ट सेलर काम किया,
बिल्कुल। सो I started, मैंने शुरुआत की as a direct seller. So like normal distributor मैं भी you know twenties में था।
कितने साल तक?
तो मैंने पहले तीन साल you know काम किया।
अच्छा,
पहले पहले uh, एक साल मैंने जो कंपनी में काम किया वो यूएसए की कंपनी थी, तो एक साल में वो फेमा फेरा के चक्कर में वो कंपनी बंद हो गई।
ओके,
तो हमको काफ़ी सदमा लगा, काफ़ी शौक लगा। और तभी direct selling इंडस्ट्री में कोई भी अगर कंपनी बंद होती है तो वो फेज़ आज जैसा नहीं है। आज कंपनियां बंद हो जाती है तो बहुत ज़्यादा लोगों को आ, मतलब शौक नहीं लगता है क्योंकि ये थोड़ा सा नॉर्मल सा हो गया है। लेकिन तभी काफ़ी इमोशनली हम लोग जुड़े थे और जो एक एक तरीके से जो you know एक वातावरण था वो काफ़ी इमोशनल था, काफ़ी डिस्टर्बिंग था। तो इसके लिए हम लोग, मैंने ये सोचा कि मैं मीडिया फील्ड से हूँ, प्रिंट मीडिया फील्ड से हूँ, तो इसके लिए मैं मीडिया फील्ड में वापस जाऊँगा। लेकिन हम लोगों ने करीबन तभी दस हज़ार लोगों का एक टीम बनाया था करीबन आठ नौ महीने में। तो उनमें से सभी लोगों ने ये बता दिया कि नहीं, हम लोगों ने जो बहुत अच्छी ट्रेनिंग सपोर्ट सिस्टम बना ली है तो आपको लीड करना पड़ेगा।
अच्छा।
तो कोई ऐसी और कंपनियां हैं तो उसको हम लोग देख देखेंगे और हम लोग उसके साथ जुड़ेंगे। तो हम लोगों ने दूसरी कंपनी ज्वाइन की, तो वो कंपनी को भी करीबन दो ढाई साल किया हम लोगों ने। तो पहले तीन साढ़े तीन साल कंपनी में एज ए डिस्ट्रीब्यूटर काम करने के बाद जो दूसरी कंपनी भी ऑलमोस्ट क्लोज करने के क्लोज होने के कगार में आ गई थी, क्योंकि तभी काफ़ी प्रोडक्ट रेंज बदल गई थी, फिजिकल प्रोडक्ट्स आ गए थे। तभी two thousand, two thousand one, two में वर्चुअल प्रोडक्ट्स भी चलते थे। तो तभी uh, मुझे ऐसा लगा कि ये बहुत अच्छी इंडस्ट्री है, भारत देश में आर्थिक और सामाजिक क्रांति लेके आ सकता है। लेकिन इंडस्ट्री को लोग समझ नहीं पाए थे सही तरीके से, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे, लोगों को ऐसा लगता था कि ये कुछ मनी स्पिनर्स हैं। तो तब जाके मैंने मेरा थोड़ा रोल में चेंज कर दिया and then I became as a you know business consultant.
Okay,
तो ये कंसल्टेंट के दौरान पहले मैंने एक किताब लिखी। एक किताब में मैंने कि direct selling इंडस्ट्री क्या है, इसके क्या टर्म्स कंडीशंस हैं, क्या इसके you know unique selling points हैं, क्या uh, सामाजिक आर्थिक क्रांति ये लेके आ सकता है। तो इसके बारे में मैंने इस किताब में लिखा।
राइट।
एक मैगज़ीन भी मैं पब्लिश कर रहा था और मैं शायद इसको क्लेम करूंगा कि इंडिया की direct selling इंडस्ट्री की पहली मैगज़ीन है, उसका नाम था सोहो।
सो, कौन से साल में स्टार्ट किया?
ये हुआ 2004 में, ठीक है।
अच्छा, ओके,
स्मॉल ऑफिस होम ऑफिस इसका नाम था कि घर से क्या-क्या बिजनेसेस आप कर सकते हैं।
अच्छा,
तो तभी work from home कोई बहुत ज़्यादा प्रचलित था नहीं और उसको लोग सस्पेक्ट करते थे कि भाई घर से कोई काम कर रहा है तो मतलब इसका या तो नौकरी छूट गई है या बिजनेस चल नहीं रहा है तो घर से काम कर रहा है।
हम्म हम्म जी।
अभी माहौल चेंज हो गया। तो ये आ, मैंने किया और उसके बाद में I was a consultant to a couple of companies. उसके बाद में फिर मुझे लगा कि direct selling इंडस्ट्री में कंपनियों की बातें हो रही थी लेकिन इंडस्ट्री की बातें थोड़ी कम हो रही थी, क्योंकि इंडस्ट्री तभी संगठित नहीं थी। तो मैंने फिर एज अ डिस्ट्रीब्यूटर काम कर दिया। तो 2009 तक एज एन इंडिपेंडेंट डिस्ट्रीब्यूटर काम कर लिया। उसके बाद में I was an you know CEO for a couple of companies, जहाँ पे मैंने बिजनेसेस को सेटअप किया जो तभी फिजिकल प्रोडक्ट्स थे। और उसके बाद में एज अ एंटरप्रेन्योर एक कंपनी मैंने स्टार्ट कर दी और उसमें एक यूनिक साइंटिफिक प्रोडक्ट था। तो ये प्रोडक्ट को direct selling के ज़रिए लोगों तक पहुंचाने के लिए हम लोगों ने सोचा कि ये सही रास्ता है। तो एज एन एंटरप्रेन्योर, और ये एक वैरायटी ऑफ एक्सपीरियंस है, उसको सबको साथ में मिला के as a business coach. So ये अलग-अलग रोल में काम करने का मौका मिला मुझे।
आपने कई सारे भूमिकाएं निभाई direct selling में। अभी आप एक ट्रेनर के रूप में इंडस्ट्री की सेवाएं दे रहे हैं। आ, एक प्रश्न लेता हूं मैं, इससे रिलेटेड एक प्रश्न है स्टैन सर।
Why does most of direct sellers become trainer after direct selling and left their direct selling business? They can pursue their training along with business. Ajay Kumar का प्रश्न है ये।
तो ये बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है और मुझे ऐसा लगता है कि हर एक की अपनी खासियत है, अपनी एक ट्रेट्स हैं, अपनी स्ट्रेंथ्स हैं। तो जैसे अभी आईपीएल चल रहा है तो रोहित शर्मा हमारे जो कैप्टन हैं इंडिया के, तो उन्होंने एज ए बॉलर अपना करियर स्टार्ट किया था, लेकिन today is not known as a bowler but then is a renowned batsman और very good captain also. Same way Ravichandran Ashwin है, वो एक बैट्समैन के तौर पे उन्होंने अपना करियर स्टार्ट किया था, लेकिन today is renowned top spinner है। सो direct selling इंडस्ट्री में लोग उत्साह के साथ इस इंडस्ट्री में आते हैं, लेकिन थोड़े समय तक काम करने के बाद में शायद उनको अपनी ट्रेड्स क्या हैं कि कहाँ पे वो ज़्यादा रोल, मतलब कहाँ सूट होते हैं, वो उनको पता चल जाता है। तो उसकी वजह से अगर कोई direct selling इंडस्ट्री में एंट्री होने के बाद में अगर उनको लगा कि मेरी सेवाएँ बहुत अच्छी तरीके से एज ए ट्रेनर दे सकते हैं, मुझे नहीं लगता है कि उसमें कोई प्रॉब्लम है। एंड इंडिया इज़ लाइक 140 करोड़ के लोग हैं, उसमें हम लोग कंजर्वेटिव फिगर ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज सेक्टर में भी लेंगे तो कम से कम 10% लोग तो direct selling इंडस्ट्री से इनडायरेक्टली डायरेक्टली जुड़े हुए रहेंगे। तो अगर 14 करोड़ लोगों की भी अगर बात करेंगे तो इंडिया में तो हमको बहुत ट्रेनर की ज़रूरत है <laughs> और अभी वो ट्रेनर्स उतने हैं नहीं हैं। तो ट्रेनिंग का ये मतलब नहीं भी हुआ कि आप माइक पकड़ के कुछ भी बोल दें। तो आई थिंक क्वालिटी ट्रेनिंग की ज़रूरत है। Direct selling is all about skills. आपके कला कौशल अगर बहुत स्ट्रांग नहीं है तो हम लोग हमारी मतलब संख्या को बढ़ा सकते हैं, लेकिन क्वालिटी उसमें आने के लिए हमको क्वालिटी ट्रेनर की ज़रूरत है। मैं तो वेलकम करूंगा कि अगर direct selling इंडस्ट्री की अच्छी तरीके से पहचान होने के बाद में अगर people want to you know serve as trainers तो उनके लिए डेफिनेटली वेलकम है। आज हम लोग पैन इंडिया में देखते हैं तो बहुत गिने चुने ट्रेनर्स हैं जो एस्टैब्लिश्ड हैं, और ट्रेनर भी मतलब टेम्परेरीली एक शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेनर बन सकते हैं, लेकिन अगर आपकी कंटेंट में दम है, आपकी डिलीवरी बहुत अच्छी है और बहुत ऑनेस्टली और ईमानदारी के साथ अगर इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो training could be a very fulfilling profession. और उसमें भी जिम्मेदारियां या उसका भी उनका भी रास्ता इतना आसान तो है नहीं है, तो बहुत कठिन काम है। तो ट्रेनर के लिए वेलकम है अगर बनना चाहते हैं तो। लेकिन बहुत ऐसी कंपनियां भी हैं जहां पर बहुत अच्छे ट्रेनर एक कंपनी के साथ जुड़ के भी काम कर रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि हर डायरेक्ट सेलर को अपने आप में एक ट्रेनर बनना ज़रूरी है, क्योंकि आप एक सक्सेसफुल डायरेक्ट सेलर तब बनते हैं जब आपकी बड़ी टीम हो, और वो बड़ी टीम को ट्रेनिंग करने के लिए आपकी ट्रेनिंग स्किल्स को बढ़ाना तो डेफिनेटली पड़ेगा।
यस।
तो ट्रेनर तो होना ही ज़रूरी है, लेकिन अगर किसी को लगे कि एक कंपनी के साथ ही जुड़ के मैं ट्रेनर बनने के बजाय अलग-अलग कंपनियों के साथ या पूरे इंडस्ट्री के लिए मेरी ट्रेनिंग की सेवाएं देने के लिए उनका ट्रेड्स अगर उनको इंस्पायर कर रहा है तो डेफिनेटली ट्रेनर बन सकते हैं।
दैट्स ग्रेट. आपने एक बड़ा अच्छा प्रोस्पेक्टिव दिया कि हम किसी काम की शुरुआत तो करते हैं लेकिन हम किस चीज़ के लिए बने हैं वो बाद में समझ में आती हैं।
बिल्कुल।
दैट्स ग्रेट सर. अगला प्रश्न ले रहा हूँ और ये प्रश्न है गुड्डू कुमार का। तीस पैंतीस लोगों की टीम टूट चुकी है, अकेले रह गए हैं, अब कैसे जल्दी से जल्दी ग्रो करें? और ये बहुत सारे लोगों के साथ होता है सर, एक छोटी सी टीम बनती है, किसी वजह से टूट जाती है, आदमी को लगता है यार अकेला रह गया, क्या करूं, मनोबल भी टूट जाता है। आप तो ऐसी परिस्थितियों से गुजरे भी होंगे और बहुत सारे लोगों को आप मोटिवेट भी करते होंगे एज ए ट्रेनर।
आ, इसके लिए मैं एक छोटा सा किस्सा बताना चाहता हूँ।
प्लीज़।
एक मरीज़ पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है और बोलता है कि मेरे पूरे बदन में दर्द है। तो जब वो सिम्टम्स बताने लगते हैं डॉक्टर के पास तो डॉक्टर उनको पूछते हैं कि भाई कहाँ पर दर्द है, तो वो अपनी उंगली को हाथ में लगा देता है, बोलता है हाथ भी दर्द है, यहाँ पे मैं दबा रहा हूँ तो हाथ में भी दर्द है, मैं छाती में लगा रहा हूँ तो इधर भी दर्द है, पेट में उंगली को लगा रहा हूँ तो पेट में भी दर्द है, पैर में लगा रहा हूँ तो पैर में भी दर्द है।
हम्म। हम्म।
तो डॉक्टर उनको बोल देता है कि भाई मुझे आपकी उंगली दिखाओ।
हम्म।
तो जब उंगली दिखाता है तो डॉक्टर ये बोलता है कि प्रॉब्लम आपकी उंगली में है, बाकी कहीं नहीं है। तो कई बार ऐसा होता है कि जब टीम टूट जाती है या कुछ चैलेंजेस आते हैं तो हम लोग एक्सटर्नल चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं कि इस इस वजह से टीम टूटी हुई है।
जी। हम्म। हम्म। टीम टूटी। हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि एक सिंपल फिलॉसफी ऑफ लाइफ ये है कि जब भी कुछ भी चैलेंजेस आते हैं या कुछ भी कठिनाइयाँ आते हैं तो हमको इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए, आकलन करना चाहिए कि भाई मेरे में क्या ऐसी कमी रह गई उसकी वजह से टीम टूटी है।
हम्म। हम्म।
हो सकता है कि जेन्युइन कंपनियों के प्रॉब्लम्स हो, प्रोडक्ट के प्रॉब्लम्स हो, ट्रेनिंग सपोर्ट सिस्टम के प्रॉब्लम्स हो, या कुछ वैयक्तिक अनबन होने से भी टीम टूटी रहेगा, उसके मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं। लेकिन इस सिचुएशन में मुझे ऐसा लगता है कि अगर टीम टूट गई है तो उसको जोड़ने में या उसको साथ में बांध के रखने के लिए हमको अपने आप को मजबूत करना पड़ेगा, हमारे स्किल सेट को बढ़ाना पड़ेगा। तो इसके लिए हमको देखना पड़ेगा कि कौन से एरिया है जहाँ पर मैं इम्प्रूव करूँ। अगर टीम बहुत अच्छा चल रहा है, सब कुछ ठीक ठाक है, तो आप एक्सटर्नल देखिए और उसकी क्रेडिट जो लोगों को दे दे दीजिएगा, कंपनी को, प्रोडक्ट्स को, प्लान को, सपोर्ट सिस्टम को, या पूरे इंडस्ट्री में आज जो ऑर्गेनाइज्ड होके जो एक एफर्ट चल रहा है कि इंडस्ट्री को एक रेप्यूटेड मजबूत ऑल्टरनेटिव करियर बांधने के लिए करना है, वो करने के लिए करना है। तो मैं इसमें नहीं जाऊंगा कि भाई क्या-क्या करने से टीम को आप फिर बांध सकते हैं, लेकिन आई थिंक ब्रॉडली मैं ये बता दूंगा कि हमको इंट्रोस्पेक्शन करना पड़ेगा और हमारे स्किल सेट्स को, हमारी जो कमियां हैं तो उसके ऊपर वर्क करेंगे तो टीम आपके साथ डेफिनेटली लगा रहेगा।
हम्म।
लोगों को अट्रैक्ट करने का एक चुंबक, एक मैग्नेट हमको बनना है, तो उसके लिए हमको अपने ऊपर काम करना पड़ेगा। तो इंडस्ट्री के जितने भी ट्रेनिंग्स, इवेंट्स, सोशल मीडिया, इसमें से आपको लगातार सीखते रहना पड़ेगा।
That's great sir. और आ, मुझे लगता है सर ये एक बहुत बड़ी चीज़ आपने कही है कि व्यक्ति को जब असफलता मिलती है, गोल अचीव नहीं होता है, तो वो जब चिंतन करता है तो उसको सबसे पहले ये देखना चाहिए कि मेरे लेवल से कहाँ कमी हुई।
बिल्कुल।
जबकि बहुत सारे लोग बहुत लास्ट में देखते हैं चीज़, तो पहले वो अपलाइनों को दोष देते हैं, सिचुएशन को दोष देते हैं, और उसमें कहीं ना कहीं वो नेगेटिविटी भी आती है, उनकी एनर्जी भी ख़त्म हो जाती है और वो फिर धीरे धीरे बाहर हो जाते हैं। तो अपने अंदर झांकेंगे तो मुझे लग रहा है समाधान निकलेगा।
बिल्कुल, ओनरशिप लेना ज़रूरी है, क्योंकि जो भी सिचुएशंस हैं उसके लिए मैं ज़िम्मेदार हूँ और मैं कहाँ पे और इम्प्रूव कर सकता हूँ, ये अगर हम लोग सोचेंगे और हर व्यक्ति ऐसा सोचेगा, मुझे लगता है कि क्वालिटेटिव इम्प्रूवमेंट इस इंडस्ट्री में आएगा।
हम्म
नहीं तो ब्लेम गेम चलता रहेगा कि ये हुआ, वो हुआ, इसकी वजह से हुआ, उसकी वजह से हुआ, उसका कोई एंड ही नहीं है, कोई लॉजिकल कंक्लूजन नहीं है।
राइट। आप तो बहुत लंबे समय से इंडस्ट्री में हैं स्टैन सर, आपने देखा होगा कि इंडस्ट्री में आ, जो लीडर्स हैं, ठीक ठाक से इनकम है या इनकम नहीं भी है तो एक नाम है, वो दूसरी कंपनी में शिफ्ट कर जाते हैं और उससे परेशानियां होती हैं ग्राउंड लेवल पे बहुत सारी। तो उसी से संबंधित एक प्रश्न है रॉयल रंजन का, टॉप लीडर्स जब कंपनी छोड़ दें उसके बाद अपने डाउनलाइन को कैसे समझाएं कि ये कंपनी अच्छी है, क्योंकि वो लोग बोलते हैं कि भाई मैंने तो इसलिए छोड़ा इस कंपनी में ये इश्यूज हैं।
बिल्कुल, जो भी कंपनी छोड़ के दूसरे बिजनेस में, दूसरे कंपनियों में, दूसरे प्रोजेक्ट में लग जाते हैं, वो अपने प्रीवियस कंपनी जिसके साथ जुड़े हैं वो डेफिनेटली उनकी बुराई, उनके नेगेटिव पॉइंट्स को तो हाईलाइट करेंगे। परेशानी होती है, ऑफ कोर्स होती है, डेफिनेटली होती है, लेकिन मैं सोचता हूँ कि इस सिचुएशन में जो लीडर्स बचे हुए हैं या जो लीडर छोड़ के गए हैं, उसके इमीडिएट जो लोग हैं, उनके लिए एक सुनहरा मौका भी है, एक अपॉर्चुनिटी भी है अपनी लीडरशिप को दिखाने की।
यस।
और अगर कंपनी के फंडामेंटल सही हैं, प्रोडक्ट सही है, जो भी स्टैट्यूटरी कॉम्प्लायंसेस है, गवर्नमेंट के रेगुलेशंस है, उसको फॉलो करके अगर कंपनी कर रही है काम, तो आई थिंक वो कंपनी का रिप्रेजेंटेशन बहुत कॉन्फिडेंस के साथ अपने टीम के साथ कर सकते हैं। तो इसके लिए हमारे फिर कम्युनिकेशन स्किल्स बनाने पड़, बढ़ाने पड़ेंगे, लीडरशिप की क्वालिटीज़ को अच्छी तरीके से दर्शाना पड़ेगा, ऑब्जेक्शन हैंडलिंग स्किल्स जो इस इंडस्ट्री में बहुत ज़रूरी है, इसको पूरा मतलब यूज़ करना पड़ेगा। और I think communication is the key. कोई भी ऐसा इशू नहीं है कि जो संवाद के साथ, कम्युनिकेशन के साथ सुलझा नहीं जा सकता है। तो लोगों को इकट्ठा करके उनका You know कई बार ऐसा भी हो सकता है कि लोगों ने कंपनियां छोड़ने के लिए कंपनी कारण नहीं है, कोई वैयक्तिक अनबन भी हो सकती है और कुछ मल्टीपल रीज़न हो सकता है, या हो सकता है कि कंपनी के और आपके बीच में जो विजन का मैच नहीं हो रहा है या बेहतर you know platform देखने के लिए लोग शिफ्ट करते हो, तो कुछ भी हो सकता है।
जी।
लेकिन आई सी कि ये एक अपॉर्चुनिटी है अपनी लीडरशिप को दर्शाने का। जैसे कि सचिन तेंदुलकर के बाद में विराट कोहली आ गए, विराट कोहली के बाद में और कोई आएंगे, ऋषभ पंत आएंगे और कुछ आएंगे। तो टैलेंट को उजागर करने के लिए I think this is a test है। तो ये टेस्ट में आपको खरे उतरना है और आप अपने लीडरशिप स्किल्स को दिखा के बहुत बड़े एक लीडर बन सकते हैं।
That's great. मैं खुद इसका एक एग्जांपल हूँ स्टैन सर। आ, मैंने 2001 में, फरवरी 2001 में मैं direct selling industry में आया और जो मेरे स्पॉन्सर थे वो एक साल के अंदर अंदर किसी दूसरी कंपनी में चले गए और वो बहुत अच्छे स्पीकर थे, प्लान प्रेजेंटेशन सब कुछ वही देते थे। मैं तो लोगों को उनके सामने बैठा देता था, इतना सा काम मेरा रहता था। तो उनके जाने के बाद में, और जब व्यक्ति दूसरी कंपनी में जाता है तो नेचुरली वो पुरानी की बुराई करेगा, तभी लोग उसकी तरफ आकर्षित होंगे।
बिल्कुल।
तो वही सिचुएशन मेरे सामने थी जैसा प्रश्न यहाँ पूछा गया है। तो मेरा एक इमोशनल डिसीजन था उस समय, और वो डिसीजन ये था कि मैं बहुत सारे लोगों को बिज़नेस में ला चुका हूँ, वो मेरा चेहरा देख के जुड़े हैं और मैं अगर छोड़ दूंगा तो उनको बुरा लगेगा, तो मैं इसी कंपनी में काम करूंगा जब तक ये कंपनी चलती रहेगी।
बिल्कुल।
तो मैं बहुत ज़्यादा समझता नहीं था, बहुत बड़ा मैं ये कहूँ कि मेरे पास बहुत बड़ा विज़न था, कुछ नहीं था, बस एक इमोशन था कि मैं लोगों को लेके आया हूँ, मैं छोड़ूंगा तो उनको अच्छा नहीं लगेगा, वो करना चाह रहे हैं तो मैं उनके साथ में खड़ा हूँ। और इसी वजह से मैंने बोलना भी सीखा, इसी वजह से कहीं ना कहीं लीडरशिप भी डेवलप हुई। और कुछ परिस्थितियाँ ऐसी बनी कि उस घटना के लगभग एक साल के बाद हमारे स्टेट के जो सबसे सीनियर लीडर थे वो कंपनी छोड़ के दूसरी कंपनी में चले गए।
ओके।
तो फिर मुझे लगा कि अभी थोड़ा और बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ रही है, तो मैं उसके लिए तैयार हो गया। लगभग एक साल के बाद में जो हमारे टॉप इंडिया लेवल के बड़े लीडर थे वो कंपनी छोड़ के चले गए। तो फिर मुझे लगा कि नहीं, अभी इंडिया लेवल की अपॉर्चुनिटी है। तो वो आपको उसमें दिखाई क्या देता है वो बहुत महत्वपूर्ण है एक्चुअली।
बिल्कुल, ये आपका मतलब जो रियल लाइफ एक्सपीरियंस आपने बता दिया, तो you know company से आना जाना ये सब इस इंडस्ट्री में पहले भी हुआ रहा है, मतलब होता रहा है, अभी भी हो रहा है, आगे भी होगा। तो I think ये फैक्टर को थोड़ा सा नज़रअंदाज करके अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे और अपना टीम को साथ में रखेंगे तो डेफिनेटली एक बहुत अच्छी, बहुत अच्छी टीम और खड़ी हो सकती है। और जितने लोग कंपनी छोड़ के जा रहे हैं तो कई सारे लोग और कंपनियां छोड़ के भी आपके पास भी आ सकते हैं।
Yes yes yes,
बहुत सारे नए लोग हैं इंडिया में, लाखों लोग ग्रेजुएशन होके करियर बनाना चाहते हैं और अभी लोगों को ये कॉन्फिडेंस आ गया है कि direct selling इंडस्ट्री में ग्रेजुएशन के बाद में, फॉर्मल एजुकेशन के बाद में हम लोग करियर चूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए ऑफ कोर्स बहुत सारी चीज़ें पूरक हैं इसके लिए। तो I think challenges definitely इस बिज़नेस करते हुए बहुत सारी आएंगी, तो उसको इमीडिएटली सॉल्यूशन you know ढूंढना भी हमारी जिम्मेदारी है।
that's great sir. Stan sir, अंतिम प्रश्न ले रहा हूँ, गौतम गंभीर का प्रश्न है, how to do money management. Direct selling में जब पैसा आता है तो लोग लग्जरी गाड़ी, शो ऑफ में थोड़ा ज़्यादा यकीन करते हैं और बिजनेस है, डाउनफॉल आता है तो फिर मुश्किलें आ जाती हैं, कैसे मैनेज करें?
Money मैनेजमेंट मेरा direct selling इंडस्ट्री में एक बहुत फेवरेट सब्जेक्ट रहा है और इसके ऊपर मैं अभी काफ़ी ट्रेनिंग कर रहा हूँ। सो, तीन चीज़ें हैं जो हम सभी लोगों को इस इंडस्ट्री में जानना ज़रूरी है कि आपके एसेट्स, आपके लायबिलिटीज़ और आपके नेटवर्थ कैसे बढ़ाना। रॉबर्ट कियोसाकी मेरे पर्सनल फाइनेंशियल गुरु रहे हैं और उनका जो किताबें जो मैंने शुरुआती दौर में पढ़ी थी उसके आधार पर मैंने जो उनकी जो फिलॉसफी है उसको मैंने मतलब फॉलो किया और मैं फाइनेंशियल भी कंफर्टेबल हूँ। एक चीज़ आपने जो जिक्र की कि हम लोग मतलब इस इंडस्ट्री में कर रहे हैं कि there is absolutely financial illiteracy है। आप पैसे कितने कमाते हैं वो इम्पोर्टेंट नहीं है, आप पैसों को कमाए हुए पैसों को कैसे मैनेज करते हैं और कैसे कितने पैसे बचाते हैं वो इम्पोर्टेंट है। ये फाइनेंशियल एजुकेशन इंडस्ट्री में मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक मिसिंग है, क्योंकि लोगों को, सब लोगों को ये बताया जा रहा है कि भाई पैसा कमाओ, पैसा कमाओ, पैसा कमाओ, लेकिन ये पैसा कमाने के बाद में जो भी आप पैसे कमाते हैं एज अ डिस्ट्रीब्यूटर वो आपका ग्रॉस इनकम है, क्योंकि आप तो एक direct selling का बिजनेस चला रहे हैं तो वो बिजनेस चलाने के लिए आपके ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस भी हैं, तो वो ग्रॉस इनकम से आपके ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को माइनस करेंगे, जो इनकम बचता है वो आपका नेट इनकम है।
हम्म,
अब ये नेट इनकम से फिर आपको कितना सेविंग करना है, कितना आपके डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए करना है और कितना अपना पर्सनल डेवलपमेंट में यूज़ करना है, उसका भी परसेंटेज आपको डिवाइड करना पड़ेगा। direct selling इंडस्ट्री में बहुत सारे जो एसेट क्रिएशन के जो तरीके हैं उसके बारे में कोई एजुकेशन नहीं है, whether it is equity, real estate या आपके you know precious metals, jewellery, ये एजुकेशन दिया ही नहीं जाता है। लोगों को ऐसा लगता है कि भाई जितने पैसे आ जाएंगे तो सबसे पहले तो लग्जरी गाड़ी लेंगे।
yes, very true,
अब लग्जरी गाड़ी इज़ अ डिप्रिशिएटिंग एसेट है, वो उसका कोई अप्रिसिएशन होता नहीं है, लेकिन ऑफ कोर्स उसको एसेट करके आप मान सकते हैं कि अगर वो आपके पैसों जेब में पैसा डालता है तो।
तो उसको कैसे आप यूज़ करते हैं इसके ऊपर है। वो अगर आपका बिजनेस बढ़ाने के लिए मदद करता है तो डेफिनेटली इट्स एन एसेट, लेकिन केवल शो ऑफ के लिए कि हाँ मेरे पास ये ये ब्रांड की गाड़ियाँ हैं करके क्लेम करने के लिए अगर ले रहे हैं तो it's not a very wise investment. तो पैसों को मैनेज किस तरीके से करना है इसके ऊपर बहुत नेशनल लेवल पे ट्रेनिंग की ज़रूरत है। और you know money management अगर वो एजुकेशन नहीं है तो इसकी वजह से लोग इमोशनली कि आज इतना पैसा आ गया तो आगे भी आने वाला है, इस कैलकुलेशन में अपने जितने कमाए हुए पैसों को खर्चा करेंगे और they will be staring at you know liability. तो बहुत सारे लीडर लोगों को हम लोग मिलते हैं तो वो क्लेम करते हैं कि मैंने तीन करोड़, पाँच करोड़, दस करोड़, बीस करोड़ कमाए हैं, लेकिन अब वो पैसे मतलब उनके पास लायबिलिटी है। तो वो क्यों है? क्योंकि फाइनेंशियल इलिटरेसी की वजह से उन्होंने पैसे खर्च कर डाले हैं, तो उनका प्रॉपर प्लानिंग नहीं किया हुआ है। तो ये ट्रेनिंग हम सभी लोगों को लेना ज़रूरी है।
दैट्स ग्रेट. मेरे अपलाइन हमेशा सिखाते हैं सर हमें, वो कहते हैं कि जितना भी पैसा आपको मिलता है ना उसमें से टेन परसेंट आप निकाल लीजिए और निकालने के बाद उसको कहीं ना कहीं उसको इन्वेस्ट कीजिए।
बिल्कुल,
वो आप you know उसको सेविंग अकाउंट में मत रखिए, उसके लिए दो तीन ऑप्शंस हो सकते हैं। आरडी तो एक ऐसा सिस्टम हो गया, उसमें तो you know कम इंटरेस्ट मिलता है, तो अभी क्या चल रहा है ये आपका म्यूचुअल फंड में आप डाल सकते हैं, एस I P कर सकते हैं।
हाँ जी, एस I P है,
तो वो बोलते हैं कि उतना आप ये मानिए कि अगर पाँच हज़ार आया है, पाँच सौ निकालिए, आप सोचिए कि आपको चार हज़ार पाँच सौ ही आया, चार हज़ार पाँच सौ आता तो भी काम चलता ना।
यह तो
तो ये उनकी फिलोसफी है और आपने बहुत सही उसके लिए शब्द इस्तेमाल किया, वो है फाइनेंशियल लिटरेसी।
इलिटरेसी है एकदम,
इसको वो हिंदी में क्या बोलेंगे?
आर्थिक अनक्षरता है।
हाँ, अनपढ़ता बोलें, बहुत बहुत सही है।
हाँ हाँ,
तो उसकी लेने की आवश्यकता है। एक्चुअली हमें you know पैसा कमाना तो है, लेकिन कमाने के साथ में उसका सही इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
आपके पास तो हर चीज़ का तजुर्बा है स्टैन सर।
बहुत बहुत धन्यवाद,
फिर अगले किसी इंटरव्यू में आपके विजडम को हम व्यूवर्स के सामने लाने का प्रयास करेंगे। आप स्पेशली मुंबई से आए, दिल की गहराई से सभी व्यूवर्स की तरफ से बहुत बहुत आभार।
बहुत बहुत धन्यवाद। और Chat with Surender Vats के माध्यम से आप जो इंडस्ट्री के लिए जो काम कर रहे हैं वो लाजवाब है, सब लोग बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं और बहुत बहुत बधाई है आपको and all the best.
Thank you so much sir. और अंत में ये एक छोटा सा उपहार हमारे व्यूवर्स की तरफ से, direct selling का विजेता कैसे बने part one.
बिल्कुल sir, thank you so much.
Thank you. So ये थे Stan Serrao सर, मुंबई महाराष्ट्र से, चौबीस सालों से direct selling इंडस्ट्री में हैं। अलग अलग विषयों पे बहुत डिटेल में बातचीत की। अगले मंगलवार को रात्रि आठ बजे फिर एक बड़ी शख्सियत से मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।